हेलो चिल्डरन, हाव आर यू? I hope you all are good and safe. Open your Hello World book, chapter 5, About the Rivers. बच्चों, आज हम नदियों के बारे में जानेंगे. So, let's start. गंगा रिवर बच्चों, गंगा नदी भारत की सबसे महत्पूर नदी है. यह भारत और बांगला देश में कुल मिलाकर 2525 किलो मिटर की दूरी तया करती हुई. उत्राखंड में हिमाल्य से लेकर बंगाल की खाड़ी के सुन्दरवन तक विसाल भू भागो को सीष्ती है. Okay, Children, Next Yellow River, पीली नदी. जिस तरह से भारत में गंगा नदी को मा का दर्जा दिया गया है, वैसे ही चीन में पीली नदी को मा कहा जाता है. पीली नदी को चीन का सोक भी कहा जाता है. बच्चों, यह दुनिया की साथवी सबसे बड़ी नदी है, जो चीन में है. Next है आपका Sinano River, Sinano नदी को इसके उपरी छेत्रों में चीकुमा नदी के नाम से जाना जाता है. जापान की सबसे लंबी और चोड़ी नदी है. कौन सी? Sinano नदी. बच्चों, यह माध्यम से उत्तरपूर्व की ओर बहती है. Next. सीन जीवर, सीन नदी, फ्रांस में बहने वाली एक नदी है. इसकी लंबाई लगभग 777 किलोमिटर है. बच्चों, पैरिज सहर, सीन नदी के किनारे ही इस्तित है. इसका उदम डिजोन के उत्तरपश्चिम के कम्यून पठारी छेत्र में है. Next. बच्चों, थेम्स नदी, एक परमुक नदी है. लंदन सहर भी इस नदी के किनारे ही इस्तित है. बच्चों, थेम्स कभी वेस्ट जलमार्ग हुआ करता था. यह ओक्सोफाइल, रैडिंग, मैडन हैड, विडंसर, इंटन, लंदन जैसे सहरों से होती हुई, थेम्स नदी, 346 किलोमीटर की आत्रा पूरी करती है. Next, नाइल्ड रिवर. बच्चों, नील नदी सबसे लंबी नदी है. नील नाम युनानी भासा के सब्द निलोस से लिया गया है. संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी है, जो अफरीका की सबसे बड़ी जील विक्टोरिया से निकल कर सहारा मरू स्थल के पूर्वी भाग को पार करती हुई भूम अध्य सागर में उतर पड़ती है. Thank you.